Hello viewers, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे गुजरात के काठियावाड़ के फेमस भूंगड़ा बटाका की रेसिपी। इस डिश में लहसुन या बटाका यानी कि स्पाइसी चटपटे आलू के साथ प्राइम्स यानी कि भूंगड़ा को सर्व किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। लहसुन या बटाटा यानी कि लहसुन वाले आलू बनाने के लिए हमने एक किलो आलू लिए और आलू को प्रेशर कुकर में अच्छे से बॉईल करने के बाद इसके छिलके को उतार कर हमने इस तरह के बड़ी साइज़ के टुकड़ों में कट कर लिया। अब इन चटपटे और स्पाइसी आलू का मसाला तैयार करने के लिए हम मिक्सी जार में ऐड करेंगे 50 ग्राम लहसुन, साथ ही में ऐड करेंगे दो टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा तीखा नहीं होता, इसलिए हमने इसकी क्वांटिटी ज़्यादा रखी है। और ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर। साथ ही में ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर और हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर। इसमें हम सिर्फ तीन से चार टेबलस्पून जितना पानी ऐड करेंगे, यानी कि थोड़ा सा पानी ऐड करके हम मिक्सी जार में इसे दरदरा पीस लेंगे। तो देखिए हमने सारे मसालों को मिक्सी जार में दरदरा पीस लिया है। अब आलू को फ्राई करने के लिए हम पैन में दो टेबलस्पून तेल ऐड करेंगे और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू, जिनको हमने थोड़े बड़े टुकड़ों में कट करके रखा हुआ है। और हाई फ्लेम पर हम इन आलूओं को तब तक फ्राई करेंगे जब तक इस पर थोड़ी क्रिस्पी लेयर ना आ जाए। आप देख सकते हैं कि कुछ देर तक तेल में फ्राई करने के बाद आलू पर एक क्रिस्पी लेयर आ चुकी है। बस इतना ही हम इनको फ्राई करेंगे और अब इन आलू को हम पैन में से निकाल लेंगे। पैन में से सारे आलू निकालने के बाद उसी पैन में ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून तेल। तेल गरम होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ मसाला, जिसे हमने मिक्सी जार में थोड़ा दरदरा सा पीस कर रखा हुआ है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई कप पानी और मीडियम फ्लेम पर इस मसाले को कुछ देर तक खुले में भूनेंगे ताकि मसालों का कच्चापन दूर हो जाए। मीडियम फ्लेम पर मसालों को दो मिनट तक भूनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार या फिर डेढ़ टीस्पून नमक। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
कवर कर देंगे और कुछ देर तक पकाएंगे। तो कवर करके हमने मीडियम फ्लेम पर इसे पाँच मिनट तक और पकाया। आप देख सकते हैं कि सारे मसालों की भुनाई अच्छे से हो चुकी है और इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे बॉईल करके फ्राई किए हुए आलू। साथ ही में ऐड करेंगे एक चौथाई कप पानी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारा मसाला आलू के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि आलू पे सारा मसाला अच्छे से कोट हो चुका है। अब हम इसे कवर करके लो फ्लेम पर सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो इसे लो फ्लेम पर पकते हुए दो मिनट हो चुकी है। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून चाट मसाला। आलू को चटपटा बनाने के लिए और लहसुन का फ्लेवर बैलेंस करने के लिए हम इसमें दो टेबलस्पून नींबू का रस ऐड करेंगे। देखिए, आप यहाँ पर नींबू के रस की जगह अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हमारे जो लहसुनिया बटाटा है वो बनकर तैयार है। इसे हरे धनिए से गार्निश करेंगे और फ्राइम्स को फ्राई कर लेंगे। फ्राइम्स यानी कि भुंगड़ा फ्राई करने के लिए हमने तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। ये कुछ इस तरह के दिखेंगे और आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगे। देखिए, हमने यहाँ पर थोड़ी छोटी साइज़ के भुंगड़े लिए हैं। आप बड़ी साइज़ के भुंगड़े भी ले सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें एक एक करके भुंगड़े ऐड करेंगे। तेल में डालने के बाद इनको उलट पुलट करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि तेल में डालने के साथ ये तुरंत फ्राई हो जाते हैं। तो इनको तेल में से निकाल कर सारे भुंगड़े इसी तरह फ्राई करेंगे। तो खाने के लिए तैयार है most popular Gujarati street food Kathiyawadi bhungra batata. Channel पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka YouTube चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।